So hello to all my viewers, I am Akash and welcoming once again in Akash time education. बच्चों, आप में से बहुत सारे लोग कल जो है अपना एग्जाम देने जा रहे हो, मतलब कल अपना JEE Mains का एग्जाम देने जा रहे हो। अब JEE Mains के एग्जाम देने से पहले आप सब लोगों से कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स मैं जरूर शेयर करना चाहूंगा। देखिए, ये टिप्स एंड ट्रिक्स वही लोगों के लिए है जो कल एग्जाम पे जाके कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। मैं पहले डिस्क्लेमर दे देना चाहता हूँ कि आप में से जो सारे बच्चे कल एग्जाम में जाके कुछ ना कुछ कर पाएंगे, प्लीज अपने एग्जाम को तुक्का लगा के खराब मत करना। तुक्का उन्हीं बच्चों के लिए है कल जाके जो कोई क्वेश्चन पे कुछ नहीं कर पा रहा, मतलब 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा पूरा बैठा है, कोई कुछ समझ नहीं पा रहे, तो उस टाइम पे आप तुक्का का अप्लाई कर सकते हो। देखो, मैं इससे बोल रहा हूँ JEE Mains पे अगर आप कुछ ही नहीं कर पाओगे तो एटलीस्ट इससे कुछ ना कुछ तो हो ही जाएगा। तो ये कुछ ट्रिक्स हैं, चार पांच ट्रिक्स जो मैं जरूर आप सब लोगों को सजेस्ट करूंगा, आप ट्राई करके खुद भी देख सकते हो। अलॉन्ग विथ पहले फिर से डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि प्लीज जो लोग भी कुछ ना कुछ आंसर कर पा रहे हो वो लोग इसको ट्राई मत करना, because तुक्का सिर्फ उन लोगों के लिए है जो कुछ नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला जो तुक्का मैं आप सब लोगों को बोलूंगा that is elimination method. ये कोई तुक्का नहीं, बेसिकली ये एक राइट वे है। एलिमिनेशन मेथड मतलब अगर समझ लो कोई क्वेश्चन आपके पास है, ये वीडियो थोड़ा लॉन्ग होगा, थोड़ा मन ला के एक बार सुन लेना सब लोग। समझ लो कोई कोई आंसर अगर लॉन्ग है, कोई एक क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन का चार ऑप्शन है, ठीक है, ए बी सी डी। तो आप देखना विलियम पॉन्स्टन विलियम पॉन्स्टन करके एक राइटर है, एक्चुअली उन्होंने ये ट्रिक्स हम लोगों को दिया है, मतलब उनके बुक्स में लिखा है, rocks break the scissors something कोई बुक है, उस बुक से मैंने ये ट्रिक को लिया है। बेसिकली वहां पे बोला गया है कि चार जो ऑप्शंस है इनमें से आप लोग आराम से देख के एलिमिनेट कर सकते हो कि एक या तीन, और समझ लो कि दो ऑप्शन, चार में से दो ऑप्शन ऐसा है कि आप आराम से एलिमिनेट कर सकते हो कि ये ऑप्शन आपका आंसर के साथ कभी भी नहीं जा सकता है, ठीक है। तो इसमें आप सब लोगों के लिए दो ऑप्शन बचा रहेगा, उस दो में से कोई एक को आप आंसर चूज कर सकते हो, तो मतलब आपका आंसर राइट होने का चांस फिफ्टी फिफ्टी हो गया। तो पहला पोजिशन है elimination method. Elimination method is very very important for all of you. So अगर एलिमिनेट कर पा रहे हो वो चीज आप सब लोग को बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। यह दूसरा प्रोसेस पे हम लोग आते हैं। दूसरा प्रोसेस है एक्सट्रीम वैल्यू मेथड। समझ लो कि कोई एक क्वेश्चन है, ठीक है, कोई मैथ का क्वेश्चन है जिसका आंसर दिया हुआ है 5 6 7 एंड 21। तो जो एक्सट्रीम वैल्यू है, ऑप्शन डी का जो एक्सट्रीम वैल्यू है, वो एक्सट्रीम वैल्यू को कट कर दो, उसको कभी आंसर नहीं हो सकता है, उसको छोड़ के बाकी तीनों के अंदर आप तुक्का लगाओ, ठीक है, तो आपका राइट होने का चांसेस ज्यादा हो जाता है। तो एक्सट्रीम वैल्यू मेथड इसको बोलते हैं, जो एक्सट्रीम वैल्यू होता है उसको आप आराम से कट कर सकते हो। तो ये दूसरा हमारा प्रोसेस गया। आते हैं हमारे तीसरे प्रोसेस पे। ये तीसरा प्रोसेस भी एक थोड़ा बहुत आप बोल सकते हो कि एलिमिनेशन मेथड ही है। एलिमिनेशन मतलब मतलब एलिमिनेशन के तरह ही इसको ये भी काम करता है, ठीक है। प्रोसेस हम लोग आपको बोलेंगे that is none of the above and all of the above answer. समझ लो कि कोई क्वेश्चन में आपको ए बी सी तीन ऑप्शन रहा और चार नंबर ऑप्शन पे आपको देखने को मिलेगा नन ऑफ the above और ऑल ऑफ the above, ठीक है। तो मेजर टाइम पर अगर आप कुछ आंसर नहीं कर पा रहे हो तो आप none of the above and all of the above को क्लिक कर देना, ठीक है। बहुत टाइम देखेगा इसको ज्यादातर इसका आंसर आ जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट आता है पांच नंबर, हमारे चार नंबर जो ट्रिक है उस पर कि option zero is the answer. समझ लो कि कोई क्वेश्चन पे आपका कोई ऑप्शन है zero, ten degree, fifteen degree, one eighty degree, तो उस टाइम पे जीरो डिग्री को ज्यादा मतलब जीरो को आंसर करना, ठीक है। जीरो भी बहुत ज्यादा टाइम आंसर राइट होने का चांसेस ज्यादा रहता है, ठीक है। ये भी एक प्रोसेस है। और जो लास्ट प्रोसेस है वो मैं वही बच्चों के लिए बोलूंगा कि जो बच्चे एकदम गुल है, मतलब एकदम कुछ नहीं कर पाएंगे, कल जाके सिर्फ तुक्का ही मारेंगे, क्या करना, विलियम पॉन्स्टोन का जो बुक है उसमें बोला गया है कि ऑप्शन बी हर टाइम देखा गया कि ज्यादातर टाइम ऑप्शन बी जो है वो आंसर राइट होता है। तो आप लोग कल जाके अगर कोई ऑप्शन पूरा आंख बंद करके तुक्का लगा रहे हो, ये पहला चार ट्रिक जो मैंने बोला ये इसमें थोड़ा आप क्या बोलते हैं मतलब थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, बट ये जो मैं लास्ट ट्रिक बोला इसमें कोई दिमाग लगाने का जरूरत नहीं है। अगर कुछ नहीं कर पा रहे हो जाके अगर सिर्फ तुक्का ही लगाओगे तो ऑप्शन बी पे तुक्का लगाओ, ठीक है, बिकॉज ज्यादातर टाइम देखा गया कि ऑप्शन बी ज्यादातर टाइम राइट होता है, ठीक है। मैं नहीं बोल रहा, विलियम पॉन्स्टोन का जो बुक है रॉक्स रॉक ब्रेक सीजन एरकम समथिंग नाम का, नाम का एक बुक है। बेसिकली उन्होंने तीस हजार एमसीक्यू के ऊपर एक मतलब टेस्ट करके ये कुछ ट्रिक्स निकाले थे, ठीक है। तो मैं वही बोल रहा हूँ कि अगर कोई ऑप्शन पे आप लोग ना करोगे, मतलब कोई जो, जो कोई भी एक ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे आंख बंद करके, तो ऑप्शन बी पे करो, क्या होता है इससे आपका राइट होने का चांसेस ज्यादा हो जाता है, ठीक है। तो दैट्स द कुछ ट्रिक्स जो मैंने आपको शेयर किया, ये पांच ट्रिक्स। आशा करता हूँ कि आपको, आपको ये चीजें थोड़ा हेल्प करेगा। अगर आप लोग कुछ नहीं कर पा रहे हो तो हाँ, मैं फिर से लास्ट में डिस्क्लेमर यही दूंगा कि अगर आपसे कुछ क्वेश्चंस आ रहा है, एटलीस्ट पांच छह सात दस क्वेश्चन भी आप कर पा रहे हो कल, तो करो, उसको करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बट इसको तभी फॉलो करो जब आप कुछ नहीं कर पा रहे हो, बिकॉज तुक्का से अच्छा अच्छा एग्जाम खराब हो जाता है, तो अच्छे एग्जाम को खराब मत करो, अगर ना हो रहा है तभी इसको अप्लाई करो, ठीक है। So all the best to all of you. कल मिलता है, आई थिंक आपका एग्जाम सब लोगों का अच्छा ही जाएगा। All the best to all of you.